तो यार कैसे हो आप सभी लोग? तो यार इस वीडियो में मैं इसी water pump को बनाना सिखाऊंगा बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में। तो यार वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लेना। तो चलो यार इसे फटाफट से बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको एक डीसी मोटर चाहिए होगी। आप ये वाली मोटर भी ले सकते हैं, मैं यही वाली यूज़ करने वाला हूँ इस वीडियो में। और उसके बाद आपको एक ढक्कन ले लेना होगा जो कि मतलब इस तरीके का होना चाहिए, बिल्कुल प्लेन और इतना ही साइज़ का होना चाहिए। आप थोड़ा बहुत फ़र्क डाल सकते हैं, उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको एक होल कर लेना होगा, यहाँ पे बीच में सेंटर में होल करना होगा जिसमें हमारी मोटर फिट होगी। तो मैं आयरन शोल्डर की हेल्प से इसमें होल कर ले रहा हूँ। आप कोई भी चीज़ से होल कर सकते हैं जिससे आपको आसानी रहे। और यार वीडियो को बिना स्किप किए पूरी ज़रूर देखना। तो ये देखो ये होल हो चुका है। तो हमें इतना ही बड़ा होल चाहिए जिसमें हमारी मोटर फिक्स हो जाए और उसका जो आगे वाला बुश है वो भी अंदर निकला है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रहा है। तो ये यहाँ पे फिट हो जाएगा। अभी इसे साइड में रखते हैं। अभी हमें एक और होल करना होगा जिसमें हमारी पाइप जो आउटपुट वाली पाइप है जिसमें से हमारा पानी बाहर निकलेगा उसका आपको होल कर लेना होगा। तो उसका आपको होल थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा करना होगा। आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, जो आपके पास एक पाइप हो उस हिसाब से भी आप इसमें होल कर सकते हैं। तो मेरे पास जितनी मोटी पाइप है वो इसमें फिट बैठ रही है तो मैं इतना होल कर लिया हूँ। तो आप अपने हिसाब से कैसा भी होल कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो उसके बाद आपको ये देखो ये ढक्कन के बाहर आ रही है आधी पाइप और इसे आपको थोड़ी सी बेंड भी करनी होगी। तो मैं वो आधी पाइप को कट कर दे रहा हूँ और कुछ इस तरीके से इस पाइप का शेप दिखाई देगा, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। तो और इसे बढ़िया करने के लिए मैं कटर की हेल्प से और इसे बढ़िया से क्लीन कर ले रहा हूँ ताकि हमें इसे फिक्स करने में कोई भी दिक्कत आए ना। तो ये देखो ये बढ़िया से फिक्स हो रहा है और ये मतलब बढ़िया से उसका गुलाई में आ जा रहा है। तो अब आपको यहाँ से इस पाइप को कट कर लेना होगा। आप चाहे तो किसी स्केच कलर की जो पाइप होती है, जो पेन होता है, उसकी भी आप पाइप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ फेविक्विक की हेल्प से यहाँ पे चिपका दे रहा हूँ। आप कोई और गम की यूज़ कर सकते हैं, एम सील भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और अरलडाइट भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैं इस वीडियो में करूँगा भी, क्योंकि अरलडाइट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग गम है। तो ये देखो ये अभी तो चिपक चुका है फेविक्विक की हेल्प से। अभी ये पूरी तरह के सील नहीं हुआ है तो फेविक्विक इसे सील कर भी नहीं पाएगी। अब आपको क्या करना होगा, अब आपको एक स्क्रीन लेनी होगी, मतलब फ़ोन की स्क्रीन टूटी हुई ले लेना, या तो आप कोई केन भी ले सकते हैं जिसमें आपको ऐसी पतली शीट मिल जाए किसी भी मेटल की। और आपको एक कंपास लेना होगा जिसमें मैंने लगभग वन एंड हाफ सेंटीमीटर का मेज़रमेंट कर लिया है और इसमें हम एक सर्किल बनाएंगे जिसका हमें फ़ैन बनाना होगा जो कि हमारे पानी को उठाने का काम करेगा। जो वही सबसे मेन है, आप उसे ही बढ़िया से बनाना, तभी आपको बढ़िया से वर्क करेगा ये पंप। तो मैं इसे गोल बढ़िया से निशान लगा ले रहा हूँ ताकि मैं इसे कैंची की हेल्प से कट कर सकूँ। तो ये देखो ये सर्किल कंप्लीट हो चुका है, बढ़िया से बन चुका है। तो और मैंने इसे कट भी कर लिया और मैंने इसे सीज़र से ही कट किया, किसी भी और चीज़ से नहीं कट किया। ये पतली ही शीट है तो ये बढ़िया से ऐसे फिक्स भी हो जा रही है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि आपको कैसा कट करना है ये सर्किल ताकि वो ढक्कन में फिक्स हो जाए। और आपको इसके फ़ैन बनाने के लिए एक और पतली सी एक स्ट्रिप काटनी होगी जो कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। मैं जैसा काट रहा हूँ आपको सेम वैसा ही काटना होगा।
और अब ये कुछ इस तरीके से इसके ऊपर फिक्स हो जाएगा। तो ये अभी तो मतलब एक स्ट्रिप कटी है, अभी हमें इसे पार्ट्स में कट कर लेना होगा। तो मैंने इस पर सिक्स पार्ट्स इसके कट कर लिए हैं। आप मैंने अंदाजे से कट किया सब कुछ, मैंने कोई नापा नहीं है किसी चीज़ का। तो आप इसे ऐसे भी कट कर सकते हैं या आप इसे नाप के भी कट कर सकते हो, उससे कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो ये देखो, ये मैंने पंखा बना लिया है। तो मैं आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए सब कुछ बहुत फास्ट बना रहा हूँ। तो ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि हाँ ये चीज़ बढ़िया है। और मैंने इसे फेविक्विक से सारा चिपकाया है और इसके बीच में मैंने एक होल भी कर लिया है जिसमें हमारा मोटर का जो रोटर है वो इसमें फंस जाएगा बढ़िया तरीके से। और उसके ऊपर मैं फेविक्विक भी लगा दूंगा और वो बढ़िया तरीके से फिक्स हो जाए। और आपको ये एक बोतल की शीट लेनी होगी, ये दो लीटर वाली पेप्सी की बोतल की शीट है, तो इसे आपको ले लेना होगा और कुछ इस तरीके से इसके किनारे ये सर्किल ड्रॉ कर लेना होगा ताकि आप इसे बढ़िया से कट कर सकें। आप कोई और भी शीट ले सकते हैं, प्लास्टिक की या मेटल की, जो आपके पास हो उसे आप यूज़ कीजिए। और ये हमारा सर्किल बन के रेडी हो चुका है। तो अब बारी है इसे कट करने की। तो मैं सीज़र की हेल्प से बड़े प्यार से इसे कट कर लूँगा। तो यार अभी तक आपको हमारी वीडियो बढ़िया लग रही हो तो सब्सक्राइब करना, लाइक तो आप करोगे ही, अगर सब्सक्राइब करोगे तो लाइक ज़रूर करोगे। तो ये देखो हमारा ये सर्किल कट हो चुका है और ये बढ़िया तरीके से फिक्स भी हो रहा है। तो मैंने दो ही लीटर की बोतल का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट कवर बनेगा तो मतलब देखने में बढ़िया लगेगा। अब आपको इस मोटर को यहाँ पे फिक्स कर देना होगा। तो मैं पहले फेविक्विक की हेल्प से इस मोटर को फिक्स करूँगा। तो मैं फेविक्विक पहले लगा ले रहा हूँ, बाद में मैं सारा प्रोजेक्ट बनने के बाद पूरे अरल्डाइट का यूज़ करूँगा इसके ऊपर। तो अब ये मैं मोटर यहाँ पे फिक्स कर ले रहा हूँ, आप चाहे तो कोई और डीसी मोटर भी ले सकते हैं। तो अब ये हमारे मोटर बढ़िया तरीके से फिक्स हो चुकी है। अब बारी है हमारे फ़ैन को फिक्स करने की। तो मैं सिंपली से कुछ इस तरीके से इसके ऊपर ये रखूँगा फ़ैन। हमें ज़्यादा दम नहीं लगाना, नहीं तो हमारे फ़ैन टूट जाएंगे। आपको धीरे धीरे ही इस फ़ैन को फिक्स कर लेना होगा। एक और जुगाड़ है इस फ़ैन को फिक्स करने का कि इसे कुछ इस तरीके से एक पाइप की हेल्प से अंदर को धकेला जा सके ताकि ये बढ़िया से फिक्स हो जाए। तो देखो ये बढ़िया से फिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें फेविक्विक भी लगा दे रहा हूँ और ये बढ़िया फ्रीली घूम भी रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अब आपको इस ढक्कन के सामने ये जो शीट हमने कट की थी उसे आपको चिपकाना होगा। और आप देख सकते हैं इसमें मैंने एक होल कर लिया है जो कि आपको भी कर लेना होगा कुछ इसी तरीके से। तो मैं फेविक्विक पहले लगा दे रहा हूँ और इसे शीट को चिपका दूंगा। और जो आप देख रहे हैं कि साइड में बचा हुआ है उसे भी मैं कट कर लिया। तो ये देखो मैं ट्रांसपेरेंट वैसे तो बनाने की कोशिश कर रहा था, पर ये फेविक्विक जो वाइट वाइट इसका धुआं सा है जो भी है मतलब वो चढ़ चुका है इसमें बढ़िया तरीके से, अब ये छुटने वाला नहीं है। तो अब आपको ये पाइप कुछ इस तरीके से फिक्स कर लेनी होगी जिसे मैंने 90 डिग्री पे मोड़ रखा है। तो फेविक्विक की हेल्प से इसे पहले मैं चिपका लूँगा। तो आपको भी फेविक्विक की हेल्प से इसे चिपका लेना होगा। तो ये मतलब बढ़िया से चिपक जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, बस फेविक्विक लीकिंग की प्रॉब्लम लाएगी। तो ये देखो हमारा ये water pump बन के रेडी हो चुका है। बस इसमें एक ही चीज़ की दिक्कत है कि इसमें लीकिंग प्रॉब्लम है, तो इसमें मैं अरल्डाइट का यूज़ करूँगा जो कि सूखने में लगभग 12 घंटे का समय लेती है। तो मैं इसे अभी लगा के छोड़ दूंगा और अगले दिन वीडियो शूट करूंगा। तो यार मेहनत बहुत लगती है, एक लाइक कर दिया करो और सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को।
तो ये देखो हमारा सेटअप बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा औसम लग रहा है। और गाइस ये मैंने एक एसी टू डीसी कन्वर्टर लगाया है जो कि 18 वोल्ट आउटपुट देता है और ये मोटर मैंने कुछ इस तरीके से फिक्स की है और ये पाइप जो अंडरग्राउंड जा रही है उसमें वो बॉटल फिक्स है जिसमें पानी भरा हुआ है। तो चलो यार अब इसे फटाफट से टेस्ट कर ले रहे हैं, मुझसे भी रहा नहीं जा रहा है। तो चलो मैं फटाफट से इसकी स्विच ऑन कर रहा हूँ और यार ये देखो मतलब बढ़िया से ये पानी उठा रहा है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये पानी खुद से वो खींच रहा है और ऐसा भी नहीं कि मैं पीछे से कोई प्रेशर डाल रहा हूँ, ये खुद से पानी खींच रहा है और बाहर पानी फेंक रहा है। तो ये मतलब बहुत बढ़िया वर्क कर रहा है, मैंने इतना भी एक्सपेक्ट नहीं किया था इस water pump से। और यार हमने इसे थोड़ा रियलिस्टिक बनाने की कोशिश की जिससे ये थोड़ा देखने में बहुत औसम लगे और ये लग भी रहा है औसम। चार घंटे की मेहनत जो लगी है इसमें, तो चार घंटे की मेहनत के लिए एक लाइक करके जाना और यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन तो आप दबा ही दोगे। तो चलो यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।